असलाम लेकूम, आज बनेंगे एकदम सॉफ्ट से गुलाब जमुन बनाकर रेडी करेंगे देखिए कितने सॉफ्ट अन्जूसी गुलाब जमुन बनकर रेडी हो गए हमारे चलिए बनाना शुरू करेंगे अब क्या करेंगे पहले चाशनी बना लेंगे अपर देखिए 300 गिराम शक्कर है ये शूगर 300 गिराम है टोटल ली पुरी अब इसमें दो गलास पानी डाल देंगे अपर डाल कर चाशनी बनाना शुरू करेंगे अब देखिए दो गलास पानी डालने के बाद एक दो इलाची आट कर दी मैं इसमें अब इसको अच्छे से पुरा शक्कर में पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब प्लेम पान रख देंगे अब ये देखिए गुलाब जामून मिक्सर है ये रेडी मेट वाला रेडी मेट गुलाब जमून मिक्सचर से गुलाब जमून तयार करेंगे अब अपन एकदम सॉफ्ट ली गुलाब जमून बना कर रेडी करेंगे ये दो पैकेट वाले गुलाब जमून है इस तरह से मिक्सर डाल दी में अब इसमें दूद दाल देंगे अपन, दूद दालते हुए अच्छा सा एक डो लगा लेंगे, एकदम सॉफ्ट से डो बना लेंगे अपन, दूद से भीगाते हुए, थोड़ा थोड़ा दूद आइट करते हुए, टोटली 250, 350 गिराम, 3 ml दूद लगा हमारको ये भीगाने में, देखिए इस तरह से एकदम लूज भी रखना नहीं है, इस तरह से रोटी काटा जैसा बनाते हैं अपन, इस तरह से हाट सा गुन लेंगे, कवर करके एक आदे खंटे के लिए छोड़ देंगे अपन, अब एक ब नहीं हुई, एक दम गाड़ी रखना नहीं है, अपने को दो तार की चाशनी बनाना नहीं है, देखिए बिल्कुल एक तार की चाशनी जैसा बनाना है, अभी फाइ मिनर्स तक पका लूँगी, उसके बाद फ्लेम आफ कर दूँगी में, अब क्या करेंगे अपन, आदा घं इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे गुलाब जमुन के, और क्रैक आना नहीं है, एक दम सॉफ्टली गुलाब जमुन बनकर रडी करना है, देखिए इस तरह से रॉन रॉन शेप में घुमाते हुए रॉन बनाना है, चलिए बना लेंगे अपन, और एक बना कर पूरे बना कर बनांगे अपन, एक लमबे वाले हलवाई स्टाइल वाले गुलाब जमुन और गुलाब जमुन बना लेंगे, देखिए, इस तरह से दो शेप वाले गुलाब जमुन बना कर रेली हो गई है, अब देखिए मैं पैन में अच्छे से ऑईल गरम करने के लिए रख दी ऑईल अच्छे से गरम होने के बाद एकदम लो फ्लेम पर ही इसको फ्राई करेंगे अपन एकदम फ्लेम लो रखना है ने तो जल जाते देखिए जितने पैन में आए उतने आइट कीजिए अब इसको उपर से ऑईल एट कर देंगे गरम सा अब इसको पलठाते जाएंगे अपन इस तरह से एक कलर गोल्डम डॉम कलर आए तक इस तरह से पलठाते जाएंगे एक अच्छा सा कलर आजाना है गुलाब जामून का और लो फ्लेम पर ही रखना है ने तो कच्छर है ते गुलाब जामून अंदर से देखिए इदर उदर पलठाते हुए कलर दे देंगे अपन और पलठाना जरूरी है ने तो कलर बिल्कुल चेंज हो जाता एक दो से तीन मिनट तक फ्राइ करते गए अपन लो फ्लेम पर ही एक अच्छा सा कलर आज तक इस तरह से ही फ्राइ करते जेंगे देखिए इजिली बनाकर अड़ी कर सकते हैं ये गुलाब जमून मिक्सर से ही एक बर बनाकर जरूर ट्राइ कीजिए आप लोग इससे भी फोर टेस्टी बनते हैं की एक चलिए अच्छा सा कलर आ गया और क्या करेंगे अपन निकाल लेंगे एक चानी तरफे मदर से निकाल लेंगे और बिल्कुल हना नहीं आभ गर्शा देखिए ल हैं करें लो फलें सिसके से अपनल हना dest से निकल बिल्कुल वर शोगर शिरफ का मैं करदी छाषणी चाष्णी बन गई अच्छे से निकल जाना है इस तरह से अब सिध्या शोगर शिरफ में जो चाष्णी बनेगी आपन इस तरह से यह देखिए फिर से एक बार दाल गई मैं और बचे से भलाब जमुन देखिए ये भी एक अच्छा सा कलाराय तक फ्राई कर लेंगे अब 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 बाजार जैसा टेस्टी गुलाब जमुल बनकर रडी हो गया हमारे इस तरह से ही लो फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे इसको भी एक अच्छा सा कलाराय तक फ्राई कर लेंगे अब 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 बाद देखिए ये भी होने के बाद वही चाशनी में दाल कर एक आदे घंटे के लिए छोड़ देना है क्योंकि अच्छे से करने के लिए बिल्कुल रड़ी है अगर ये रेसीपी पसंद आई तो लाइक शेल सबस्क्राइब कीजिए फिर मिलिंगे अगली रेसीपी के साथ अलाह आपीस